हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जीवन व साहित्यिक परिचय पढ़ेंगे। ये आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर का पूछा जाता है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जन्म सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के निजामाबाद नामक स्थान पर हुआ था। घर पर ही रहकर इन्होंने हिंदी, संस्कृत, फारसी, उर्दू, अंग्रेजी व साहित्य का अध्ययन किया। इन्होंने कई वर्षों तक कानूनगो के पद पर कार्य किया। इसके बाद इन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अवैतनिक प्रधानाध्यापक के रूप में सेवा दी। इनकी रचना प्रिय प्रवास पर इन्हें मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इनका स्वर्गवास हो गया। अब पढ़ते हैं साहित्यिक परिचय। द्विवेदी युग के प्रतिनिधि कवि और लेखक अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध खड़ी बोली को काव्य भाषा में स्थापित करने वाले प्रमुख कवियों में से एक हैं। इनकी कृति प्रिय प्रवास को खड़ी बोली का पहला महाकाव्य कहा जाता है। इन्होंने हिंदी साहित्य के तीनों युगों भारतेंदु युग, द्विवेदी युग तथा छायावादी युग में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अब पढ़ते हैं कृतियाँ व रचनाएं। इनकी हम प्रमुख कृतियाँ पढ़ते हैं। काव्य हैं प्रिय प्रवास, पारिजात तथा वैदेही वनवास। उपन्यास हैं प्रेम कांता, अधखिला फूल। नाटक रुक्मणी परिणय। ये था अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जीवन व साहित्यिक परिचय। ये आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर का पूछा जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.